हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? हमारे यूट्यूब channel moderniti में आप सभी का स्वागत है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है ITI draughtsman civil theory first year. तो जितना भी Exam से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सारे इस वीडियो में दिए गए हैं और आगे भी जितनी भी वीडियो आएंगी सारी Exam से रिलेटेड क्वेश्चंस वाली वीडियो ही होंगी। तो जितने भी बच्चे हमारे नए नए आए हैं channel पर, वो अभी channel को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए पूरी वीडियो देखना, क्योंकि अगर किसी से आगे जाना है आपको तो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। ये तो बात आप जानते हो अच्छे से कि बिना मेहनत के आजकल कुछ नहीं मिलता, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, समय निकालना पड़ेगा दस मिनट, तभी कुछ कर पाओगे। क्योंकि अगर आप दस मिनट पढ़ते हो तो कोई और होगा जो पंद्रह मिनट, बीस मिनट, एक घंटे पढ़ता होगा। तो एक दिन अगर वो आपके सामने आएगा तो वो आगे निकल जाएगा और आप वैसे ही खड़े के खड़े रह जाओगे। तो इसीलिए बिना स्किप किए मन लगा के पढ़ाई करो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अनुरेखण के आदेश के साथ स्याही, जिसको हम भनक भी बोलते हैं, के कण माध्यम से ड्राइंग को ट्रेस करने के लिए क्या नाम है? देखिए पूछ रहा है जो अनुरेखण के आदेश के साथ, अनुरेखण के आदेश के साथ स्याही, जिसको हम क्या बोलते हैं, भनक, स्याही के माध्यम से, किसके माध्यम से? स्याही के माध्यम से हम ड्राइंग को ट्रेस करने के लिए शब्द का क्या नाम है? ड्राइंग को ट्रेस करने के लिए शब्द का नाम क्या है? जब ड्राइंग को ट्रेस करेंगे तो उस शब्द का नाम क्या है? पहला है ट्रेसिंग की तकनीक, दूसरा है प्रजनन की विधि, तीसरा है अनुरेखण का अनुक्रम और चौथा है कपड़े को। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्रेसिंग की तकनीक। ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ट्रेसिंग की तकनीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, शब्द का नाम क्या है कि सर्वेक्षण की इस पद्धति में यह अन्य प्रकार के सर्वेक्षण की तुलना में कम महंगा है, कम महंगा है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? प्लेन टेबल सर्वे के फायदे में से एक, प्लेन टेबल सर्वे के फायदे में से एक, ठीक है। ए नंबर इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
उस सर्वेक्षण का नाम क्या है जिसमें फील्ड कार्य और प्लाटिंग एक साथ फील्ड में किए जाते हैं? देखिए, मैं डायरेक्ट आपको आंसर इसलिए बता रहा हूँ, आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं बहुविकल्पीय नहीं पढ़ रहा हूँ, तो इसका भी एक रीज़न है। मैं आपको डायरेक्ट आंसर इसलिए बता रहा हूँ, बाय the way मान लो अगर आपको कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है और आपने इस वीडियो में देखा है उसको, ठीक है, तो क्या होगा अगर मैं आपको चारों आंसर बता के ऑप्शन मतलब पढ़ के उसके बाद आंसर बताऊंगा तो आप परीक्षा में भटक जाओगे, यार नहीं यार ये बताया था, नहीं यार ये बताया था। अगर मैं आपको डायरेक्ट आंसर बताऊंगा तो भटकने के बजाय आप डायरेक्ट उस प्रश्न का आंसर दे दोगे, तो इसलिए मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ। अगर आपको कोई दिक्कत है मैं तो चारों ऑप्शन पढ़ के उसके बाद में बताऊंगा। अगर किसी को कोई भी दिक्कत तकलीफ हो रही है तो कृपया कमेंट करें, उसका मैं निवारण तुरंत करूंगा। चलिए, इसका आंसर है, इसका आंसर तो बता दिया ना, इसका आंसर है बी नंबर, कंपास सर्वेक्षण। उस सर्वेक्षण का नाम क्या है जिसमें फील्ड कार्य और प्लाटिंग एक साथ फील्ड में किए जाते हैं? कंपास सर्वेक्षण। कौन सा सर्वेक्षण? कंपास सर्वेक्षण, ठीक है। अगला है सर्वेक्षण की विधि कौन सी है? अब सर्वेक्षण की विधि पूछ रहा है, चित्र आपके सामने है, ये सर्वेक्षण का चित्र दिया गया है और पूछ रहा है सर्वेक्षण की विधि कौन सी है। तो जो सर्वेक्षण की हमारी विधि है, किसकी विधि? सर्वेक्षण की विधि है, वो हमारी हो जाएगी रिसेक्शन। कौन सी? रिसेक्शन। सर्वेक्षण की विधि रिसेक्शन, मतलब बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सर्वेक्षण की विधि कौन सी है? रिसेक्शन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सर्वेक्षण की विधि क्या है। अब यहाँ पे पूरा प्रोसेस दूसरे मैटर से पूछा जा रहा है, यहाँ दे दिया है A B C D E. अब यहाँ पर पूछ रहा है, यहाँ पर किसी चीज़ का सर्वेक्षण हो रहा है तो उसकी विधि क्या है। अब आपको चित्र देखकर बताना होगा कि सर्वेक्षण की विधि क्या है। चित्र आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, विकिरण, रिसेक्शन, ट्रेवर्सिंग और इंटरसेक्शन। इसका करेक्ट आंसर है हमारा ट्रेवर्सिंग। कौन सा? ट्रेवर्सिंग। सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा निकल के आ रहा है, जमीन के बिंदुओं को मिलाकर बने त्रिभुज का नाम क्या है? जमीन के बिंदुओं को मिलाकर बने त्रिभुज का नाम क्या है? तो उस त्रिभुज को हम लोग अधिक कोण कहते हैं। क्या कहते हैं? अधिक कोण। उस त्रिभुज को अधिक कोण कहते हैं। ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, विधि का क्या नाम है? ये जो विधि आपको दिख रही है इसका नाम पूछ रहा है। चित्र आपके सामने है, विधि का नाम आपको बताना है। ऑप्शन दिखा दे रहा हूँ। ऑप्शन है दो बिंदु की समस्या, दूसरा है तीन बिंदु की समस्या, तीसरा है ट्रेवर्सिंग पेपर विधि और चौथा है ग्राफिकल विधि। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ए नंबर, दो बिंदु की समस्या। दो बिंदु की समस्या, फिर से देख लीजिए, दो बिंदु की समस्या, कौन सा बिंदु? ए और बी, ठीक है, दो बिंदु की समस्या मतलब हमारा ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला है ट्राइएंगुलेशन द्वारा निर्धारित स्टेशनों के बीच विभिन्न विवरण के लिए कौन सा सर्वेक्षण सबसे उपयुक्त है? पहला है लेवलिंग, दूसरा है चेन सर्वेक्षण, तीसरा है प्लेन टेबल सर्वेक्षण, चौथा है कंपास सर्वेक्षण। तो कौन सा सर्वेक्षण बिल्कुल उपयुक्त है? प्लेन टेबल सर्वेक्षण। कौन सा सर्वेक्षण? प्लेन टेबल सर्वेक्षण। सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सर्वेक्षण की विधि क्या है? सर्वेक्षण की विधि क्या है? सर्वेक्षण की विधि पूछ रहा है। चित्र आपके सामने है, चलिए ऑप्शन पर चलते हैं हम लोग। ये आपका चित्र है, सर्वेक्षण की विधि क्या है। इस चित्र को देखकर आपको बताना है कि सर्वेक्षण की विधि क्या है, कौन सा सर्वेक्षण है, ठीक है। पहला है विकिरण, दूसरा है रिसेक्शन, तीसरा है ट्रेवर्सिंग और चौथा है इंटरसेक्शन। तो सर्वेक्षण की विधि क्या है? सर्वेक्षण की विधि हमारी कौन सी हो जाएगी? इंटरसेक्शन। कौन सी विधि? इंटरसेक्शन। डी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कंपास सर्वेक्षण या थियोडोलाइट के समान प्लेन टेबल सर्वेक्षण में प्रयुक्त विधि का नाम क्या है? कंपास सर्वेक्षण या थियोडोलाइट के समान प्लेन टेबल सर्वेक्षण में प्रयुक्त विधि का क्या नाम है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्रेवर्सिंग सर्वेक्षण। कौन सा सर्वेक्षण? ट्रेवर्सिंग सर्वेक्षण। सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर है इसका। चलिए देख लीजिए एक बार। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्लेन टेबल को किसी निश्चित दिशा के साथ लगाने की प्रक्रिया का क्या नाम है? कोई प्लेन टेबल है, उसको किसी निश्चित दिशा के साथ लगाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, उसका क्या नाम है? और अगला है, ताकि योजना पर किसी विशेष दिशा का प्रतिनिधित्व करने वाली रेखा जमीन पर दिशा के समांतर हो, जमीन पर दिशा के समांतर हो।
इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा, फिर से एक बार रिपीट कर लेते हैं क्वेश्चन को। प्लेन टेबल को किसी निश्चित दिशा के साथ लगाने की प्रक्रिया का क्या नाम है, ताकि योजना पर किसी विशेष दिशा पर प्रतिनिधित्व करने वाली रेखा जमीन पर दिशा के समांतर हो, जमीन पर उस दिशा के समांतर हो। ठीक है, समझ गए ना। पहला है प्लेन टेबल पर केंद्रण, दूसरा है प्लेन टेबल को ओरिएंटल करना, तीसरा है पीछे देखते हुए ओरिएंटिंग, और चौथा है चुंबकीय सुई द्वारा ओरिएंटिंग। तो इसका करेक्ट आंसर है हमारा बी नंबर, प्लेन टेबल को ओरिएंटल करना, प्लेन टेबल को ओरिएंटल करना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त दीवारों का रंग क्या है? संयुक्त दीवारों का रंग क्या है? तो संयुक्त दीवारों का रंग नीला होता है। कौन सा? नीला। बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, रोड मैप तैयार करने के लिए प्लेन टेबल को किस स्थान पर स्थापित किया जाता है? किसी रोड का जब हम मैप को तैयार करते हैं तो प्लेन टेबल को किस स्थान पर स्थापित किया जाता है या रखा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है सड़क के किसी एक किनारे के साथ, सड़क के किसी एक किनारे के साथ। डी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला है, रंग निर्माण बेंचमार्क क्या है? रंग निर्माण बेंचमार्क क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा क्रिस्मन सॉरी क्रिसन लेक, क्रिस सॉरी क्रिम्सन लेक। ठीक है, कहीं कहीं अटक जाते हैं यार, भगवान थोड़ी है, हम भी इंसान ही, गलती इंसानों से ही होती है। करेक्ट आंसर है सी नंबर क्रिम्सन लेक। ठीक है, क्रिम्सन लेक हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। रंग निर्माण बेंचमार्क क्या है? क्रिम्सन लेक। ठीक है, चलिए सी नंबर हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया है इसका। अगला क्वेश्चन है हमारा, तीन अज्ञात ऑब्जेक्ट पॉइंट के साथ विधि क्या है और ड्राइंग शीट पर इसकी प्लाट की स्थिति समस्या को हल करने के लिए ली गई है। तीन अज्ञात ऑब्जेक्ट पॉइंट के साथ विधि क्या है और ड्राइंग शीट पर इसकी प्लाट की स्थिति समस्या को हल करने के लिए ली गई है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा, क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा यांत्रिक विधि। कौन सी विधि? यांत्रिक विधि। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। समस्या का नाम क्या है? चित्र आपके सामने है, देख सकते हैं।
ये देखिए चित्र आपके सामने है, ठीक है। आपको बताना है समस्या का नाम क्या है। इसका करेक्ट आंसर है हमारा, कौन सा करेक्ट आंसर है? इसका करेक्ट आंसर है हमारा तीन बिंदु की समस्या। कौन सी? तीन बिंदु की समस्या। तीन बिंदु आपको दिख रहे हैं, नहीं दिख रहे तो हम दिखा रहे हैं। एक बिंदु, दो बिंदु और तीन बिंदु, ठीक है। अब दिखे, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, विधि का क्या नाम है? विधि का क्या नाम है? चित्र आपके सामने है, अब विधि का नाम जान लेते हैं। इस चित्र की विधि का क्या नाम है, ठीक है। चलिए, इसका हमारा करेक्ट आंसर होने वाला है, क्या होने वाला है? इस विधि का क्या नाम है? तो इस विधि को हम लोग कहते हैं परीक्षण और त्रुटि विधि। परीक्षण और त्रुटि विधि, ठीक है, समझ गए ना, परीक्षण और त्रुटि विधि, इस विधि को हम लोग कहते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, समस्या को हल करने के लिए ड्राइंग शीट पर किसी भी तीन अज्ञात ऑब्जेक्ट पॉइंट्स और उसके प्लाट किए गए पदों के साथ विधि क्या है? समस्या को हल करने के लिए ड्राइंग शीट पर किसी भी तीन अज्ञात पॉइंट, मतलब बिना ज्ञात किए हुए पॉइंट्स और उसके प्लाट, ठीक है।